इसमिल्य रुमानी अभी सब्सक्राइब रहें वर्वाले को सभावल जो Summa आपने और तीन तीन फिरकां को अपने तक केसस है लखनला इंडिया में में खुद देखा हुँँआ है तो इसके बारे पुछ बोलो इससे अधे लेने से अंजाम कितना बुरा होता दुनिया में कितना बुराता आखिरने वो शक्स की हालत क्या होती जो देर के वापी से लेत और भने में इस पहले जगे को वापस ले लेना और दुसरे फिरक्थ में दे लेना एक उड़ी चीज़ को दे दे सब्सक्राइब मजद को बोले कि मजद को बोले कि देके विर उसकी जगा दुस्टा मदरसी को कर देना दूसरे को अनुट के का शाय समझे ना कोशन दो मेरा जार था मैंने आपके सामने जो आयत पड़े है सुरे तुबा आयत नमर 18 इसका तरजमा यही है कि अल्ला की मसाजिद को वही लोग आबाद करते हैं जो आखरत के दिन पर इमान लाते हैं अल्ला पर और आखरत के दिन पर इमान लाते हैं नमार इसकाइम करते हैं जकात अदा करते हैं और अल्ला के सबाद किसी जिन डिरते हैं अब इस आयाएत के अदर क्या गए गया है नसाजित को वह लोग आबात करते तामीर करते हैं जिनका एमान अल्हाँ पहा है आखरत पह है आँखरत पह अभ बहुव सेखे न, अब अल्लह के नभीस सिर्ण की हदेश किया है कि जिसने मन बन मजजदा जिसने मजजद बनवाई अल्ला की रिज़ा के लिए तो अल्ला ताला उसके लिए किया कि जन्नत में एक घर बना देता है जन्नत में एक घर बना देता है ये मजजद बनाने की एहमियत ये मजजद बनाने का सवाब ये मजजिद बनाने का सवाब एक फजीलत पहन की गए अब मजजिद को वही आवाद का जिसके तामिर करेगा जिसका इमान रहेगा अल्ला आपे युमिया आखरत पर और नमाज खाई मगरे ज़कात अदा करेगा तो ऐसे हैं अब बात आती है जिसे मजजिद की जड़े देते हैं बाद मु अपस ले रह रहे हैं क्या वज़े रहती हैं GPT दूर कि दुश्मनियां रहते हैं उससे होता है है ना तो पहली बात तो यह इसा नहीं करना चाहिए घलत है यह माशरे में जुपड़ाई पाई जा रही है यह फिरिकाव फिरिकावालियत के इसलाम में कुछ जिकर नहीं है है ना बलकि रोका गया है कि जो है तुम लोग एक मिल जिल करके रोखो अल्ला की मजबूत रसी को ठाम लो हुक्म दिया गया बाका जाओ वायता सिंबी हब लिल्ला कहा गया इनलाह की रसी को मजबूत ठाम लो उन्हों कुरान हदीस पे चब जो जब आप एक बार मजजिद में जगह दे दी है तो उसको वापस लेने का हक नहीं बनता क्यों इसकी मिसाल देता हूँ अस्मान गनी ने मजजिद नवरी की जगह के लिया जब खरीदा उसको अल्लाह के लिख गया क्या दुबारा लिया वो लिया नहीं लिया यह से पता के चलता मजजिद जो हम दे रहे हैं अन्हें के रिजद ने रहे हैं और उन ज्सके ले чиंकि जगए हो ङुख कर रहे हैं और हमने वापस ले लिया तो उसका बहुत बु लोटा गए हमारा इमान चलेए संभी एमान कमारे को communism क्यों किया इमान वाले मजिद को तामीर करते हैं अब में मजजीद में ज़र देई गर के वापस ले ले तो आपका बनवाई मजजिद बनवाई उसमें आप मजजिद नियत साफ होने चाहिए इसका मतलब आपकी नियत साफ होने चाहिए इसका मतलब क्या है आफ जगड़ा के लिए वामजिद दाक हम इंसान करता है अब हम आप सब्सक्रदन में बहुत गलत करते हैं पुरान की खिलाब भी जाते हैं हजिस की खिलाब भी जाते हैं अब मजजिद नो कोई अल्ला के ने मजजिद क्या नहीं बनाई इसके मिसाल एक और देता हूँ पुरेश के लोगा खाने काबा को बनाए कुरेश के लोग जो है खाने कावा को बनाए अब कुरेश के लोगों मीटिंग किये पहले खाने कावा को बनाने से मीटिंग पहले किया गया गया इसमें हलाल पैसा लगाएंगे अब पूरी उसमें हर जमात के लोगा थे हरो खर्णदान लेवा थे हैं कोई खनान वाला उन्हें ओठके बॉला कि मैं में माज्जी के उन्हें पैसा नहीं दूँगा पार और यह वर हो कि फाल रहु हॉए हैं नहीं उन्हें बनाया उन्हें फुरेश और ने बनाया अल्लाह करें कि यह इस अगर वापस ले रहे हैं तो इसका मतलब कि हमारी नियत खोड़ती हमारा इमाने दूसरी मजिद को दे रहे तो मदरसे को दे रहे एक्जापल को एकिम के वास्टे दे घलत है इसको अग्रिमेंट होगा खतम चाहिए मजजिद के लिए जो जगह वाक्फ हो गई मजजीद ही देखाए मजजीद को नहीं को नहीं धर मेरे मैं इस अब में चल रहा है अफ़ती है इस घर को रोखे घर को रोके रहे है तो अल्ला की मार उसे पढ़ती है आज ने तो कियामत के दिन पढ़ती है अल्ला इसलिए इससे केरफुल होना साउधान होना कि मज्जिद हम जहां दे दिये वो मज्जिद ही रहेगी और जो है वो मदर्सा बनाएं क्या भी बनाएं उस जगह बदल नहीं सकती है इसलिए मुण ने वक्त किया है अद्दा के लिए अगर लोगों के हम वक्त करते हैं तो उसका सबब भी नहीं मिलेगा जाद रखी है तो उसका सबब नहीं मिलेगा तो इसलिए यह जो आपस में लड़ाना बिड़ाना ये शेतान का काम है, शेतान हमारे दर्मियान दुश्मनी पराता है, इसलिए दुश्मनी नहीं करने चाहिए, आप या कोई भी आदम मजजीद को जगए देता है, वह आपस ना ले, बलकि मजजीद ही के लिए दे, वह अफ़ करते, अल्ला उसको आजर देगा, अ आपसे बोको नेका मिलिक तोफियों करता फर्म है, और यह अफ़लाप करने से बचाए है, आमीं, अमार्मियुलाख